Hello everyone, very very special good evening to all. स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से wifistudy यूट्यूब चैनल पर, which is a part of Unacademy. और मैं आप सभी की reasoning मेंटर ritika tomar एक बार फिर से आप सभी के साथ यहाँ पर लाइव जुड़े हुए हैं आप सभी के फेवरेट सेशन में, फेवरेट क्लास में। So very very special good evening, good evening all of you, good evening. कैसे हैं आप सभी लोग? चलिए गाइस क्लास की स्टार्टिंग करते हैं। Very very special good evening. एक बार से सारे लोग सेशन को लाइक शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग स्टार्टिंग करते हैं एवरीवन। हाँ चलो ओके एवरीवन, स्टार्ट करते हैं। सेशन को लाइक शेयर कर दो ताकि आप लोग सभी लोग जुड़ जाएं। यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़ जाएं। सभी लोग लाइक शेयर कर देना सेशन को। Good evening, good evening all of you, good evening, very very good evening guys, good evening. चलिए रेडी स्टार्ट है, आप लोग रेडी हैं आज का क्लास करने के लिए? बढ़िया तरीके से करते हैं आज हम लोग क्लास, मजेदार तरीके से। बोलो तैयार हो सारे लोग, रेडी हो? कल ही मैंने बोला था कि ट्रायंगल्स काउंटिंग कराऊंगी। ये जो क्लास है नाइन पी एम डेली लगता है, आप लोग मेरे साथ कर सकते हो। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर अभी हम लोग टॉपिक वाइज लेकर चल रहे हैं, ठीक है। अब कुछ दिनों तक लगातार बीस पच्चीस दिन पूरा एक महीने हम लोग टॉपिक वाइज ही क्लास लेकर चलेंगे। आप लोग के जितने भी टॉपिक्स हैं वो मैं बेसिक से करवा दूंगी, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर फटाफट से जो है सेशन को लाइक शेयर कर दीजिए। जितने भी टॉपिक्स हैं हम लोग सारे बेसिक से करेंगे, ठीक है। अभी काउंटिंग फिगर से हमने कल ही स्टार्ट किया है। Analogy, classification, number series, missing number, calendar, clock रहेगा, ब्लड रिलेशन रहेगा और non verbal reasoning, mirror, water image, paper cutting, folding, calendar, clock, सारी चीजें मैं करवाने वाले, कोडिंग डिकोडिंग, ठीक है। तो जो चैप्टर्स एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है, उसको हम लोग एक बार शुरू से रिवाइज करने वाले हैं, ठीक है ना। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि एक बार सेशन को सभी लोग लाइक कर दीजिएगा, बिना कहे बार बार लाइक करने के लिए बोलना ना पड़े, आप लोग फटाफट से लाइक कर देना सेशन को, ठीक है। चलिए अभी रेडी करते हैं हम लोग, पढ़ाई करते हैं शुरू, बढ़िया तरीके से शुरुआत करेंगे, ठीक है। क्लास का टाइमिंग जो है आपको पता ही होगा, रात के नौ बजे का टाइमिंग है। उसके बाद जो आपका क्लास रहता है वो रहता है सुबह में दस बजे हमारा क्लास रहता है, SSC रेलवेज के लिए कर सकते हो। डेली फ्री सेशंस आप लोग मेरे साथ कर सकते हैं अनअकैडमी पर ग्यारह बजे सुबह में, शाम को चार बजे से, ठीक है। और अनलॉक कोड आपका रहेगा ritika10, ये आपका अनलॉक कोड रहेगा। मेरा नाम सर्च करके भी अगर आप लोग ऐड करोगे तो डायरेक्टली आप लोग को यहाँ पे क्लासेस मिल जाएंगी, ठीक है। गुड इवनिंग, नमस्ते, गुड इवनिंग एवरीवन। <laughs> चलिए, और प्लस के सब्सक्रिप्शंस पे अगर आप लोग जुड़ना चाहते हो अनअकैडमी के, तो आप लोगों को कुछ नहीं करना है, ritika10 कोड लगाना है। जैसे ही आप लोग ये कोड लगाओगे तो आप लोगों का सब्सक्रिप्शन हो जाएगा। फ्री क्लासेस भी आप कर सकते हैं इस कोड को लगाने से, ठीक है। चलिए तो गाइज रेडी हैं आप लोग बढ़िया तरीके से? क्या बात है, चलो हाँ, सेशन को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिए, है ना। अभी कोई कुछ बोल रहा था, क्या बोल रहा था सुन नहीं पाया मैंने, उसका जवाब भी नहीं दे पाया। क्या बोल रहे थे तुम लोग, अभी कुछ बोल रहे थे? चलो ओके एवरीवन, स्टार्ट करें। चलिए बाद में देखते हैं, जो भी आप लोग के सवाल होंगे उनके जवाब देते जाते हैं, टाइम से दे दूंगी मैं, ठीक है। अभी पढ़ाई स्टार्ट कर लेते हैं हम लोग, ओके। चलिए good evening everyone, good evening all of you. Okay एक बात बताओ तुम लोग यार, आज हम लोग ट्रायंगल्स काउंटिंग कर रहे थे, ये बताओ सबसे पहले आप लोगों ने रिवाइज किया क्या कल वाला जो हम लोगों ने पढ़ा था स्क्वायर काउंटिंग, रेक्टेंगल काउंटिंग? अगर वो रिवाइज नहीं किया होगा ना तो यार मजा नहीं आएगा। क्या फायदा कि जब हम आज का पढ़े और कल का भूल जाए, तो इसका ऐसा पढ़ने का तो कोई फायदा नहीं ना, ऐसी तैयारी करने का। तो जो हम लोगों ने कल पढ़ा था अगर वो रिवाइज भी हमें हो गया होगा तो बहुत बेस्ट होगा। तो आपने अगर रिवाइज किया है तो बहुत अच्छा है। कल वाला सबने रिवाइज किया? पहले इतना बता दो मुझे, पहले कल वाला सब लोगों ने रिवाइज किया तब तो पढ़ने का कोई फायदा है यार, कि मतलब आज पढ़ो और फिर कल भूल जाओ, क्या फायदा। तो कल वाला रिवाइज किया होगा तब तो पढ़ने का कोई फायदा है। बोलो, करा है रिवाइज, है ना? ठीक है, चलो वेरी गुड। हाँ कल की तरह मजेदार क्लास आज भी करवाएंगे, बिल्कुल करवाएंगे, कल की तरह ही एकदम से मजेदार क्लास करवाएंगे, डोंट वरी, परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं, कल ही की तरह एकदम मजेदार क्लास करवाएंगे। याद है कल वाला? याद है? चलो ठीक है, फिर आज देखते हैं। ट्राइंगल्स में गाइस देखो बहुत सारी ट्रिक्स होती हैं, अलग अलग ट्राइंगल्स की अलग अलग ट्रिक्स है, वही हम लोग थोड़ा देख रहे हैं। कुछ ट्रिक्स ऐसी हैं जो कॉमन होती हैं, बेसिक्स होती हैं, वही हम लोग आज थोड़ा सा सीखेंगे। तो रेडी हो जाइए, बहुत मजा आने वाला है आज। कल फिर हम लोग एनालॉगी एंड क्लासिफिकेशन देखेंगे, नए पैटर्न के क्वेश्चंस, बहुत मजा आएगा, ठीक है। तो रोजाना हमारे साथ आपको अब टॉपिक वाइज के लिए इसी क्लास में जुड़ना है। रात का नौ बजे का टाइम सेट कर लो, ठीक है, और सुबह का टाइमिंग दस बजे का रहता है, रात का नौ बजे का, सुबह का दस बजे का रहता है, ठीक है। ये दोनों टाइमिंग्स आपके फिक्स हैं, है ना। चलो ठीक है, है ना। Good evening, good evening everyone, good evening. चलो तो कल मैंने स्क्वायर रेक्टेंगल करा दिया था, बिकॉज एक क्लास की बात नहीं है, एक क्लास में तो कंप्लीट होता नहीं है ना यार। तो आज कल मैंने स्क्वायर और रेक्टेंगल पढ़ाया था, आज मैं ट्रायंगल से लेकर चल रही हूँ। तो आप लोग रिवाइज कर लेना, कॉपी में लिखना चाहो लिख सकते हैं, और अगर आप लोग स्क्रीनशॉट वगैरह लेना चाहो तो वो भी ले सकते हो, ठीक है। चलिए एवरीवन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे कितने ट्रायंगल्स आ रहे हैं भाई बताओ जरा, ऐसे काउंट करके फिर मैं आपको इसकी ट्रिक्स बताती हूँ फटाफट से। ट्रायंगल्स कितने आ रहे हैं यहाँ पे एक बार चेक कर लो यार आप लोग जल्दी से। चलो बन गया। ये तो आप लोग डायरेक्टली ऐड करके भी निकाल पा रहे हो ना, ठीक है, डायरेक्टली ऐड करके भी निकाल पा रहे हैं, है ना। तो देखो इसमें करना क्या था, सुनिए भाई, ये तो सिंगल ट्राइंगल है, कोई बात नहीं है इसमें, है ना। यहाँ पर तीन ट्राइंगल्स हैं, ये भी ठीक है। सुनो गाइस, जब भी आपका कोई ट्राइंगल हो इस बात को ध्यान रखना कि उसके बीच में अगर कोई लाइन आती है ना तो वहां से उसके तीन टुकड़े हो जाते हैं, ठीक है, ओके। वहां से उसके तीन टुकड़े हो गए, कैसे? पहला टुकड़ा, दूसरा टुकड़ा और ये तीसरा वाला टुकड़ा, तो यानी कि तीन आएंगे यहाँ से, अब यार ऐसे हम लोग गिनते थोड़ी बैठे रहेंगे, है ना, हमें तो और भी काम है, पेपर में हमें निकालना है तो कैसे निकालेंगे। याद करो कि जितने यहाँ पे पार्ट्स होते हैं ना, नंबर ऑफ पार्ट्स, उसका हमें एडिशन करना है। जितने नंबर ऑफ पार्ट्स हो उसका ऐड करना है हमें, बस और कुछ नहीं, ठीक है। तो जितने भी टुकड़े हो जाए, पहला टुकड़ा, दूसरा टुकड़ा, तीसरा टुकड़ा, चौथा टुकड़ा टुकड़ा, उनकी नंबरिंग कर लो, जितने पार्ट्स है नंबरिंग कर लो और फिर ऐड कर दो। One plus two plus three plus four, उतने ही ट्राइंगल्स इसमें होंगे और इसमें बड़ा वाला भी शामिल होगा, ठीक है, बड़ा वाला भी यहाँ पर पहले से शामिल होगा, ठीक है, बड़ा वाला पहले से होगा, यहाँ पे बार बार हमें काउंट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पहले से बड़ा वाला काउंटेड रहेगा। जो बड़ा वाला है ना फाइनली ये वाला, ये इसमें दस में पहले से काउंटेड है, बार बार काउंट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ऐसा सिर्फ तब करेंगे जब लाइंस हमारी वर्टिकल होंगी। कोई भी ट्राइंगल है अगर वर्टिकल पार्ट्स में डिवाइडेड है तो हम उसे इस तरीके से निकाल सकते हैं, ठीक है। अभी आगे क्वेश्चंस भी करने वाले हैं इस पर। अब यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन वाला ट्राइंगल आएगा, तो इसको सॉल्व करो भाई, क्या आएगा इसका आंसर। हॉरिजॉन्टल ट्राइंगल चेक करो भाई, यहाँ पे क्या आने वाला है। अरे अभी देखो दस मिनट में सब लोग ट्राइंगल के बादशाह बन जाओगे तुम लोग, है ना। हाँ बिल्कुल, दस मिनट में अभी तुम लोग ट्राइंगल काउंटिंग के बादशाह बनने वाले हो, सबको बनने लगेगा, पक्की बात है ये, ठीक है। तुम लोगों को बादशाह बना दिया जाएगा, शहंशाह, ट्राइंगल काउंटिंग के शहंशाह बन जाओगे तुम लोग, ठीक है। तो चिंता मत करो, पढ़ना बस आप लोग कंटिन्यू। और पूरी reasoning का शहंशाह बनना है तो लगभग अब एक महीने ये नौ बजे वाली क्लास रात वाली कंटिन्यू कर लो, तो तुम लोग reasoning के भी शहंशाह बन जाओगे। बहुत सारे बच्चों को बनाया मैंने, है ना। तो भैया अगर शहंशाह बनना है, बादशाह बनना है तो रोजाना क्लास करनी पड़ती है, सिर्फ इतना ही है और कुछ भी नहीं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं यहाँ पे। ओके, सही बात है ना, चलो ठीक है। अब यहाँ पे वर्टिकल लाइंस थी, पहला ये ट्राइंगल आया। जितनी वर्टिकल लाइंस में क्या होता है, जितनी लाइंस है ना उतने ही ट्राइंगल होते हैं, यहाँ पे ऐड करने की जरूरत नहीं पड़ती है। वर्टिकल लाइंस में क्या होता है, जितनी लाइन होती है ना उतने ही ट्राइंगल्स होते हैं, ठीक है। ओके, तो जैसे ये वाली लाइन है, एक दूसरी लाइन, तीसरी लाइन, तो तीन ट्राइंगल्स यहाँ पे होंगे, है ना, इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या है आपकी, ये वाली लाइन है, ये वाली लाइन है, ये वाली लाइन है और ये चार लाइन है, तो चार ट्राइंगल्स होंगे। वन थ्री फोर इसका आंसर बनेगा, बोलो सही है, ठीक है। तो one three four horizontal lines में जितनी लाइन है उतने ही ट्राइंगल्स होते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइंस में जितनी लाइन है उतने ही यहाँ पर ट्राइंगल्स होते हैं, ठीक है। चलो ओके, कोई बात नहीं है। अब आते हैं सवालों पर, कुछ सवाल हो जाए तब मजा आए ना यार, कुछ सवालों की प्रैक्टिस हो जाए तब मजा आए। तो भाई देख लो, इसको चेक करो क्या बनेगा इसमें।
डन। चलिए अभी क्या बताया था थोड़ी देर पहले, अब तो याद हो गया होगा तुम लोग, अब तो याद हो गया होगा इस वाले क्वेश्चन में थोड़ी देर पहले क्या बताया था भैया, जितने भी पार्ट्स हैं उनके टुकड़े कर देना और नंबरिंग कर लेना, वन टू थ्री फोर फाइव, जितने भी आप नंबरिंग करोगे सभी को ऐड कर दीजिएगा, बस और कुछ नहीं है। पंद्रह आएगा यहाँ से, सही है। तो इसमें तो कुछ टेंशन वाली बात ही नहीं थी, है ना। एक मिनट आगे चले, चलो इसमें पंद्रह आंसर आ जाएगा, ठीक है, पंद्रह पे टिक कर दीजिएगा आप लोग, है ना। अगला सवाल करेगा पंद्रह के अलावा इस वाले सवाल में, आप कुछ नहीं है, पढ़ते जाओ आंसर करते जाओ जल्दी से, ठीक है, जल्दी जल्दी फास्ट फास्ट। हाँ भैया क्या बनेगा इस वाले में, चलो मजाक की बात थी यार, अब उसको पकड़ के मत बैठो, शहनशाह बादशाह बोल दिया तो बस छोड़ दो ना, अब उसको मजाक हो जाता है एक सेकंड के लिए, फिर उसको छोड़ दो, उस समय की वो बात है, अब छोड़ो उसी को पकड़ के पूरे घंटे अब करते रहोगे बातें, बस करो ना, हो गया मजाक एक सेकंड के लिए था, उसको छोड़ दो, वहीं पढ़ाई पे आ जाओ, फोकस करो। पंद्रह यहाँ से पंद्रह यहाँ से कितना हो जाएगा तीस। अब इसमें कुछ लोग गलतियां क्या करते हैं सुनो, थर्टी हो गया यहाँ पे, है ना। अब इसमें गलतियां क्या करते हैं, थर्टी टू भी अपने ऑप्शन में है, कुछ लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। कैसे, थर्टी टू भी ऑप्शन में कुछ लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं, सोचते हैं कि यार ये बड़ा वाला जो है वो भी आएगा और ये वाला बड़ा वाला भी आएगा, तो ये तो पहले ही इस पंद्रह में काउंट हो चुका है, बेस पर पहले ही काउंट हो चुका है, बार बार हमें काउंट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा आपका थर्टी, है ना, चलो थर्टी आ जाएगा। ओके नेक्स्ट, इसका बताइएगा आंसर कितने होंगे। बड़ा वाला ऑलरेडी वहां पे पहले से काउंटेड होता है, बार बार उसको काउंट करने की जरूरत नहीं है आप लोग को, इतना ध्यान ध्यान रखिएगा, है ना। चलो good evening all of you, very very good evening. याद रखिएगा आपसे ये क्लास डेली आपकी टॉपिक वाइज ही होने वाली है, डेली टॉपिक वाइज 9 पीएम, ठीक है, डेली टॉपिक वाइज 9 पीएम आप लोग की क्लास होने वाली है, आप लोग कर सकते हो, एक महीने लगातार करोगे काफी आपको बेनिफिट मिलेगा, आपको खुद ही पता चल जाएगा, ठीक है। तो अब रेगुलर टाइम बना लो कि 9 बजे आपको खाना खा पी के, या फिर खाना अगर बाद में खाते हो तो पहले पढ़ने आ जाए करो, अब सोचना नहीं है, पहले पढ़ना है 9 बजे से 10 बजे तक एक घंटे, और उसके बाद फिर हम बाकी के काम करेंगे, ठीक है। तो 9 से 10 का टाइम सेट कर लो, सुबह 10 से 11 का टाइम सेट कर लो, बस करीबन एक से दो घंटे तो हम लोग दिन में डेली पढ़ ही सकते हैं ना यार, इससे भी कम क्या पढ़ेंगे, ठीक है। चलो भैया।
ओके, क्या लगता है भाई, पैंतालीस आ रहा है, वेरी गुड। तो यहाँ इस वाले बेस पर कितना आएगा, one two three four five यहाँ से हो जाएगा। यहाँ पर भी आपका one two three four five, यहाँ पर भी आपका one two three four five, तो पंद्रह पंद्रह तीन बार आ रहा है, तो पैंतालीस वैसे भी हो गया है ना, फोर्टी फाइव आएगा इसमें, करेक्ट है। चलो ठीक है, वेरी गुड। लाइक कर दो यार, पाँच सौ प्लस लोग एकदम से लाइव हो गए, जल्दी से लाइक कर दो। लाइक भी नहीं करा तुम लोगों ने यार, फटाफट से लाइक कर दो यार। फर्स्ट डे, हाँ फर्स्ट डे ही है मान लो, कल था फर्स्ट डे, वैसे कल मैंने स्क्वायर्स पढ़ाया था, कोई बात नहीं, आज से फर्स्ट डे मान लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। कल मैंने स्क्वायर्स पढ़ाया था, बस इतना ही है, बाकी कुछ भी नहीं है, ठीक है, फर्स्ट डे ही है। चलो जल्दी करना, जल्दी करना। अब इसमें मैं आपको गिनकर भी बताऊंगी, ट्रिक्स भी बताऊंगी, ताकि आप लोगों को पूरा प्रूफ भी मिल जाए, ठीक है। इस वाले ट्रायंगल में अलग से ट्रिक्स लगती है, इस वाले में वो पिछले वाली ट्रिक नहीं लगेगी, अलग ट्रिक लगेगी, तो इसका मैं गिनकर भी बता दूंगी आप लोगों को और ट्रिक भी बता दूंगी ऐसे वाले में कौन सी ट्रिक लगती है। तो ऐसा सवाल जब भी आएगा तो आप वो ट्रिक लगा सकते हो, ठीक है। इसको कहते हैं गाइस पिक एंड ड्रॉप। इस वाले डायग्राम को कहते हैं पिक एंड ड्रॉप, ठीक है। इस वाले डायग्राम को हम लोग पिक एंड ड्रॉप बोलते हैं, ठीक है। एक लेना है, एक छोड़ना है, करना कैसे है वो मैं बताती हूँ अभी आपको, ठीक है। सुनो मेरी बात सुना ध्यान से। सबसे पहले हम लोग यहाँ एक मेथड लेकर चलते हैं। बेस पर आप लोग काउंट कर लो कितने ट्राइंगल्स हैं। ऐसे वाले ट्राइंगल में हमेशा सबसे पहले बेस पर ट्राइंगल काउंट करिए, कितने ट्राइंगल बेस पर आ रहे हैं। बेस पर यानी नीचे तीन आ रहे हैं, लिख लो, ठीक है। वन टू थ्री, सीख लो, मेथड सिंपल है। फिर क्या करना है, अब उसको छोड़ दो, यहाँ पर बस काम करना है हमें, है ना। कैसे करना है सुनिए, अभी मैं गिन के भी बता दूंगी। वन के सामने ऑलवेज वन लिखा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद दोनों को ऐड करा तो कितना आया, तीन आया। यहाँ पे तीन और तीन को छह करा तो छह आ गया, जोड़ना है। आगे भी होता तो इसी तरीके से जोड़ता, सामने सामने वाले को जोड़ते जाते, ठीक है। तो यहाँ कितने हो गए, टेन हो गए। उसके बाद क्या करते हैं हम लोग नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं। हमेशा आपको यही करना है, नीचे से ऊपर की तरफ जाना है और एक लेना है एक छोड़ना है। पहले वाले को कभी लेते नहीं है, एक लेना है एक छोड़ना है। यहाँ तीन और एक्स्ट्रा में आ गया तो यानी दस प्लस तीन बराबर तेरह आंसर आएगा। यहाँ तेरह होंगे ट्राइंगल्स। अब उन तेरह को मैं गिन के बता देती हूँ ताकि आप आगे के लिए सही रहो, है ना, ताकि आपको आगे लगे कि हाँ ठीक है भैया कोई बात नहीं है, आगे के लिए आप रेडी रहोगे उसके लिए। बोलो, ठीक है, आया समझ में? ये गिन के भी बता देती हूँ कैसे करना है, है ना। चलो देखो, तो सबसे पहले गिनो भाई, एक यहाँ पर हुआ आपका ये वाला, दूसरा, तीसरा, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, नौ तो ये छोटे छोटे वाले हो गए, और इनके बाद एक ये बड़ा वाला आ रहा है दसवां, ठीक है भैया, दस ही हो गया। उसके बाद आपका एक ये बनेगा ग्यारहवां आ रहा है, ठीक है, एक ये बनेगा बारहवां आ रहा है, और एक ये नीचे की तरफ तेरहवां। बस इतने ही ट्रायंगल्स यहाँ बन रहे हैं, तेरह हो रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। देख लो भले आ गया समझ में थर्टीन कैसे आया, थर्टीन आ गया होगा समझ में कैसे आया, ठीक है, थर्टीन आ गया समझ में कैसे आया। हाँ बड़ा वाला पहले ही काउंट कर लिया था, बार बार नहीं काउंट करते बड़े वाले को, ऑलरेडी पहले ही काउंट कर लिया था बड़ा वाला, ठीक है, सही है। तो ठीक है ना, इस वाले मेथड को ध्यान रखिएगा। तो इसका आंसर तेरह आएगा, थर्टीन बनेगा। यहाँ पर थर्टीन जो है वो ट्राइंगल से गिनकर बता दिया मैंने। पेपर कटिंग फोल्डिंग भी कराऊंगी कुछ आने वाले दिनों में, ठीक है। आज ये पढ़ लो जो पढ़ा रही हूँ। चलो भैया इसको कर लो, सारे चैप्टर्स कराए जा रहे हैं, चैप्टर वाइज ही चल रही है क्लास। डेली नौ बजे आया करो, एक महीने कंटिन्यू करो, सारे चैप्टर जो आपको पढ़ने हैं पढ़ा दिए जाएंगे। अब आज ही मैं करा दूं पेपर फोल्डिंग, ये नहीं हो पाएगा, है ना। तो रोज आना शुरू कर दो क्लास में, ठीक है, तो फिर आपका सारे चैप्टर्स आपसे बनने लगेंगे, है ना। अब आज ही सारे चैप्टर्स की डिमांड करोगे तो मैं आज ही नहीं पढ़ा पाऊंगी, ठीक है। हाँ, ट्राइंगल, रेक्टेंगल और स्क्वायर्स काउंट करना मैंने कल सिखाया था, तो आप लास्ट वाला वीडियो मेरा देख सकते हो। इसी चैनल पर मेरी प्लेलिस्ट बनी हुई है ऑलरेडी, मेरे नाम से मेरी प्लेलिस्ट बनी हुई है एवरीवन, ritika tomar मेरे नाम से इस चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, नाइन पी एम वाली, टेन ए एम वाली भी बनी है सुबह सुबह। प्लेलिस्ट में आप सर्च कर सकते हो, कल का वीडियो दिखाएगा, उसे आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। चलो, तो प्लेलिस्ट से आप पुराना वीडियो देख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए फिलहाल हम इस ट्रिक को दोबारा समझ लेते हैं, जिनको पिछली बार समझ में नहीं आया तो आज एक बार फिर से समझ लो, अभी दोबारा समझा रही हूँ इस ट्रिक को, ठीक है। तो दोबारा से समझ सकते हैं, कोई बात नहीं है। जिन्होंने पिछले में स्किप कर दिया, पिछला वाला नहीं समझ में आया तो अभी समझ लीजिए, कोई बात नहीं। फिर से समझा दूं, अब सारे लोग दिमाग लगाना, इधर देखना, बातों में लगे रहते हो तुम लोग, समझ में कैसे आएगा। इधर देखना तो समझ में आएगा, बातों में लगे रहते हो फिर क्या आप समझ में आएगा। चलो इधर देखना थोड़ा। सबसे पहले बेस पर ट्रायंगल काउंट करते हैं, बेस पर, बेस यानी इधर नीचे आधार पर सबसे पहले हम लोग ट्रायंगल्स काउंट करते हैं। वन टू थ्री फोर, चार था इस बार, पिछली बार तीन था, पांच होंगे तो पांच लिखो। जो अब सामने सामने लिखो, वन के सामने हमेशा वन ही लिखना है एवरीवन, वन के सामने ऑलवेज वन लिखना है, वन के सामने हमेशा वन लिखना है, ठीक है। उसके बाद इन दोनों को जोड़ने के बाद यहाँ तीन आएगा, तीन में तीन जोड़ने के बाद छह आएगा, छह में चार जोड़ने के बाद दस आएगा, जोड़ते चले जाना है ऐसे। फिर दस और पांच पंद्रह हो जाता है, ऐसे करते हैं हम लोग, ठीक है। वन प्लस टू बराबर थ्री, सामने लिखो थ्री और three six, six plus four ten, add कर दो भाई, यहाँ पे कितना आ रहा है, ट्वेंटी आ रहा है।
इन वालों को ऐड करना है, ठीक है, इन वालों को ऐड कर दिया। अब क्या करना है भाई, नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं, पहला वाला कभी लेते नहीं है, एक लेना है एक छोड़ना है, इसको नहीं लिया तो इसको लेंगे, इसको छोड़ देंगे, फिर इसको ले लेंगे। जो हमने राइट टिक की है सिर्फ उनको ऐड करना, ट्वेंटी के साथ सिक्स प्लस वन कितना आएगा, ट्वेंटी सेवन, ये इसका आंसर होगा, ठीक है, ओके। चलो देख सकते हो, बढ़िया तरीके से बना सकते हो आराम से, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बना लो इसको, देख लो बढ़िया से, बढ़िया से अच्छे से रिवाइज कर लो। अगला क्वेश्चन करें, यहां तक क्लियर है सभी को? हाँ, यहां तक, यहाँ पे सभी को देख लो अच्छे तरीके से, देख लो कैसे हो रहा है, ठीक है। चलो भाई आगे देखते हैं हम लोग, अगले वाले सवाल पे आते हैं, है ना। चलो अब यहाँ पे बताओ यार कितने ट्रायंगल होंगे, बताओ। बातचीत बंद कर दो, थोड़ा सीख लो, देखो कुछ काम की चीज सिखाई जा रही है तो पढ़ लो, अच्छा रहेगा, फायदा रहेगा। ये बातचीत चैटिंग चिट चैट तो ये तो हम करते रहते पूरे दिन, हमारे पास कोई काम ही नहीं है वैसे भी। तो कुछ अच्छा पढ़ाया जा रहा है, टॉपिक वाइज क्लास चल रही है तो उसको पढ़ लीजिए, सीख लीजिए, ठीक है। चल यहाँ पे कितने ट्राइंगल्स हैं दोनों में फिर बताओ, फिर आगे ऑप्शंस वाले क्वेश्चंस भी करेंगे, चेक कर लो यहाँ पे कितना होगा। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। अब यार बारिश तो सभी जगह हो रही है, बारिश का तो कुछ कर ही नहीं सकते अभी, है ना, बारिश को नहीं रोक पाएंगे अपन लोग ना, इंद्र देवता नहीं है ना अपन, बारिश तो हर जगह ही हो रही है, क्या करें, कोई बात नहीं, एडजस्ट कर लो थोड़ा सा। चलिए बन गया। लाइक नहीं करा यार तुम लोगों ने, देखो 600 से ज्यादा लोग लाइव देख रहे हैं यार, मेरे को नहीं पता, मैं नहीं बता रही, पहले लाइक कर दो यार, कम से कम 400 प्लस तो होना ही चाहिए। सारे लोग दबा के फटाफट से एक बार लाइक कर दो यार, ये कोई बात होती है? तुम लोग तो कितना बोला लाइक नहीं करते तुम लोग, वीडियो को देख कर चले जाते हो सारा बढ़िया से। चलो भाई जल्दी से 400 प्लस तो कर दो कम से कम, 600 से ज्यादा लोग अभी लाइव देख रहे हैं क्लास को, स्टार्ट हुई है क्लास अभी 10 मिनट पहले, तो लाइक कर दो यार कम से कम 400 प्लस तो कर ही दो यार एक बार जल्दी से। नीचे ही लाइक बटन होता है, ज्यादा दूर होता नहीं है, बहुत दूर नहीं जाना पड़ता लाइक करने के लिए, फटाफट से कर दीजिए, 400 प्लस कर दीजिए, फिर अपन स्टार्ट करते हैं। लाइक करने को इसलिए बोलती हूँ ताकि बेचारे कुछ और भी बच्चे ऐसे होते हैं जिनको सच में पढ़ने की ज़रूरत है और वो उनको ये वीडियोज़ नहीं मिल पाते, ढूंढना पड़ता है बेचारों को, तो लाइक वाइक कर दोगे ना तो मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलें, ओके सभी लोग कर दो यार, बताओ छोटी सी बात बोली है मैंने, कोई बहुत बड़ी डिमांड तो करी नहीं है, सारे लोग फटाफट से लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, जल्दी जल्दी 400 प्लस तो कर ही दो यार, कम से कम 600 से ज्यादा लोग लाइव देख रहे हैं, सब लोग एक एक लाइक करेंगे तो भी। आप देखो यार यहाँ पर एक चेक करो, एक तुम लोग बात यहाँ पर देखो ध्यान से, एक यहाँ स्क्वायर था, ठीक है भाई, स्क्वायर था ना, स्क्वायर के अंदर यहाँ तो दो ट्राइंगल्स आ रहे हैं, मुझे समझ में आ गया, यहाँ दो है, ये स्क्वायर है। स्क्वायर के अंदर जब भी ट्राइंगल निकालना हो ना तो कैसे निकालते हैं वो देखो भाई, यहाँ पे स्क्वायर के अंदर जब भी निकालना होता है ना, ठीक है, है ना, तो कैसे निकालना है वो देख लो पहले। देखो ऐसे इस तरीके के टुकड़े हैं। हमारा तरीका ये है कि हम लोग नंबर ऑफ पार्ट्स का जितने भी टुकड़े होते हैं ना उसका डबल कर लेते हैं, नंबर ऑफ पार्ट्स का डबल कर लेते हैं हम लोग, जितने भी टुकड़े होते हैं उसका डबल कर लेते हैं। क्यों करते हैं ऐसा यार मैम, उसका रीजन बताइए। रीजन ये है कि चार तो यहाँ सिंगल सिंगल है, वन टू थ्री फोर तो यहाँ वैसे भी सिंगल आ गए, चार यहाँ पे हिडन वाले आते हैं, हिडन वाले, हिडन यानी छुपे हुए, वो कैसे होते हैं देखो मैं बता दूं। देखो चार यहाँ पर हिडन वाले होते हैं, कैसे होता है वो देख लो, एक दो तीन चार, बड़े बड़े वाले भी आएंगे, इसीलिए यहाँ पे चार प्लस चार बराबर आठ होता है। अब ऐसे हम लोग बार बार काउंट थोड़ी करते रहेंगे, तो याद रखिएगा जब भी हमें स्क्वायर निकालना हो और स्क्वायर के अंदर अगर हमें ट्राइंगल्स निकालना है इस तरीके का, तो नंबर ऑफ पार्ट्स उसके जितने भी हो उसका टुकड़ा कर दीजिए और डबल कर दीजिएगा, बस वही आपका आंसर होगा। स्टार्टिंग आप कहीं से भी कर सकते हो, गिन आप कहीं से भी सकते हो, इसीलिए इसमें दस नहीं है आठ है बेटा, one two three four, four का डबल आठ होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब यहाँ पर बताओ भाई क्या बनेगा, जल्दी, हाँ फटाफट से आंसर करो, क्या बनेगा यहाँ पे चेक कर लो जल्दी से तुरंत से। सही बोला अनिल भाई, अनिल चौधरी भाई बिल्कुल सही बोला, सही बोला, बिल्कुल सही बोला। ये कुछ नहीं है, सिर्फ क्लास को डिस्टर्ब करने की हरकतें होती हैं कुछ लोगों की, है ना, कुछ नहीं है, कोई नहीं, जाने दो, इग्नोर करो, कोई बात नहीं है, इग्नोर कर दीजिए, ऐसे मैसेजेस को मत पढ़ा करो। चलो कितना आ रहा है, जितने पार्ट्स हैं उसका डबल कर दीजिए, कहीं से भी आप काउंट कर सकते हो। तो one part, two part, three part, four part, five, six, six का डबल कर दिया आप लोगों ने, कितना आया, बारह आया, ठीक है। छः का डबल करा तो बारह आ गया, ठीक है, ओके। जल्दी जल्दी कर लेते हैं अब तो, इसको हमें समझ में आ ही गया ये वाला, तो ये वाला भी कर लेते हैं फिर फटाफट से, अब तो देखकर ही बन जाएगा, ठीक है। डेली अब टॉपिक ही चलेगा, मत क्लास मिस करना, नौ से दस रात को अब डेली टॉपिक ही चलने वाला है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। सारे टॉपिक्स बेसिक से ही चलने वाले हैं, अब कुछ दिन एक महीने लगातार फिर से टॉपिक्स रिवाइज करवा रही हूँ, ठीक है। और दस बजे तो अपना सुबह क्लास रहता ही है, मॉर्निंग में दस बजे और शाम को नौ बजे से, ठीक है।
Good evening, good evening, good evening. चलो कितना है यहाँ पे, पहला पार्ट, दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, तो आठ का डबल तो सोलह ही होगा यार, सोलह से तो यहाँ पर आएगा नहीं, ठीक है, सोलह से यहाँ पर आ जाएगा आंसर, ठीक है। अगले वाले पे आते हैं, चलो यहाँ पर बताओ यार इस वाले में क्या आंसर आएगा, अब आप सब बता सकते हो ये वाला, ठीक है। हर अमित कुमार भाई हर फिगर, इससे पहले वाला काउंट करके बताया था ना यार, हर फिगर को काउंट करके थोड़ी बताएंगे हम लोग, ट्रिक सीख रहे हैं हम लोग, हर फिगर को काउंट करके थोड़ी बताएंगे यार, ट्रिक सीख रहे हैं। अगर काउंट ही करना होता तो फिर हमें ट्रिक सीखने की क्या जरूरत है, फिर पेपर में भी काउंट करके बता देना। ट्रिक सीख रहे हैं तो ट्रिक सीखो ना यार, हर फिगर को काउंट करके क्या फायदा, इससे पहले वाला काउंट करके बताया था। हम्म, कितने हो रहे हैं इस बार, क्या हुआ देखो यार, हमेशा ध्यान रखना आसान है लेकिन यहाँ चूक हमसे थोड़ी सी हो जाती है, क्योंकि हम लोग ये भूल जाते हैं कि यहाँ पे फिगर दो जुड़ रहे हैं आपस में, जॉइंट हो रहे हैं। जहां फिगर जुड़ते हैं, जॉइंट होते हैं, वहां पर हिडन फिगर्स यानी छुपे हुए फिगर्स जरूर बनते हैं, ठीक है। तो इसको देख लो, बीस गलत आंसर है, देख लीजिएगा। पहले आप सिर्फ इस वाले में निकालोगे, कितने बनेंगे, एक दो तीन चार, चार पार्ट्स थे तो चार का डबल आठ हो गया, ठीक है भैया। फिर आप इसमें निकालोगे वन टू थ्री फोर, आठ यहाँ से मिल गया, कितने हो गए, सोलह हो गए। लेकिन भाई मेरे सोलह के बाद तो यहाँ पे दो है ना जो जुड़ रहे हैं, बिल्कुल दो फिगर आपके जुड़ रहे हैं, जब एक ट्रायंगल ऐसे बन जाएगा ऊपर की तरफ और एक ऐसे नीचे की तरफ बन जाएगा, तो भैया दो और आ गए इसमें। तो हिडन ट्रायंगल्स का हमेशा ध्यान रखना, इसका आंसर अठारह होगा। हिडन ट्रायंगल्स का हमेशा ध्यान रखना, जहां फिगर जुड़ता है वहीं पर हिडन ट्रायंगल्स बनते हैं, छुपे हुए जो हमें याद नहीं रहते। बीस तो गलत है, अठारह सही है, ठीक है। चलो एक और करो इसमें जरा, बन गया।
डन। चलिए भाई सुनिएगा मेरी बात को ध्यान से सुने। इस वाले में क्या बनेगा, यहाँ पर तीन फिगर्स थे तो हम लोग आराम से बना सकते थे, ठीक है। हाँ नमस्ते नमस्ते, गुड इवनिंग। चलो चार का डबल बस है, है ना, चार का डबल करिएगा आठ हो जाएगा यहाँ पर, आठ यहाँ पर और आठ यहाँ पर, कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर। बस उसके बाद आप क्या करें, ऐसे हिडन वाले निकाल सकते हैं। यहाँ पे हिडन वाले कितने होंगे, एक आपका ये वाला बनेगा, दूसरा आपका ये वाला बनेगा, फिर दो नीचे के साइड पे बन जाएंगे अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। चलो तो चार और बन गए यहाँ पे, ट्वेंटी एट आंसर आएगा, है ना। कोई परेशानी, कोई दिक्कत किसी को, किसी को कोई परेशानी दिक्कत किसी को कोई हो रही तो बता देना एक बार, लाइक कर देना। क्लियर है यहाँ तक? क्लियर कर दो, फिर आगे चलते हैं हम लोग, आगे वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं। यहाँ तक क्लियर है क्या, बता दीजिएगा एक बार। जब ये बेसिक लेवल पढ़ेंगे तभी तो हम लोग हाई लेवल पढ़ पाएंगे। अभी इसमें हाई लेवल क्वेश्चंस भी हैं बहुत सारे, वो भी हम पढ़ेंगे, लेकिन पहले ये बेसिक लेवल पढ़ लेते हैं, उसके बाद हाई लेवल वाला भी पढ़ेंगे, ठीक है। ओके चलो नो दिक्कत है, चलो ठीक है। फिर अट्ठाईस आया इस वाले में, अगले वाले पे आ जाते हैं। इस वाले में कितना बनेगा चेक करें। बफर इसीलिए होता है क्योंकि तुम लोग पाँच रुपये वाला नेट डलवाते हो, इसीलिए बफर करता है वो यार, बारिश में, बारिश होती है तो तुम लोगों के यहाँ पे, इसीलिए थोड़ा बड़ा वाला नेट डलवाया करो, अच्छी स्पीड वाला, तो बफर नहीं होगा फिर। तुम लोगों का बफर इसीलिए होता है कुछ लोगों का, क्योंकि तुम लोग का स्पीड रात तक में खत्म हो जाता है। तुम लोग दिन भर बहुत सारे वीडियोस देखते होगे और भी, है ना, और भी क्लासेस करते होगे दिन में, तो शाम तक में नेट खत्म हो जाता है, और नेट खत्म हो जाता है इसीलिए <laughs> वो बफर करता है तुम लोगों का। शाम तक में नेट बचता कहाँ है तुम लोगों का, खत्म हो जाता है इस चक्कर में, ठीक है। चलो हो गया यार, बताओ नौ पैंतीस हो गए यार आज तो, मतलब टाइमिंग का पता ही नहीं चलता है इस वाली क्लास में, नौ बजे वाली क्लास में, नौ बजे वाली क्लास में टाइमिंग का पता नहीं पड़ता कहाँ गई टाइमिंग। दस तो हाल बच जाते फुर से, है ना, दो चार सवाल कराए खत्म हो गए, हो गया। चलो वेरी गुड। यहाँ पे क्या हुआ, वन टू थ्री फोर, चार का यहाँ डबल हुआ तो आठ आया, यहाँ से आठ, यहाँ से आठ, तो सीधे सीधे चौबीस हो जाएंगे, ठीक है। इस बार हिडन निकालते हैं हम लोग, कितने आएंगे, वन, ठीक है, टू यहाँ पर, दूसरा हिडन, ठीक है, तीसरा आप लोगों का ये वाला हिडन है, चौथा आपका ये वाला हिडन है, तो चार यहाँ पर आ गए, ट्वेंटी एट हो गया। लेकिन इसका आंसर सिर्फ ट्वेंटी एट नहीं है, याद रखिएगा।
ठीक है, इसका आंसर सिर्फ 28 नहीं होगा, इतना ध्यान रखिएगा, है ना। इसका आंसर क्या है वो देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। एक और बन रहा है यार यहाँ पे, एक्चुअल में ये वाला जो फिगर इधर जुड़ गया ना, तो इसकी वजह से ये बड़ा वाला भी एक और बन रहा था यहाँ, बड़ा वाला, तो 29 हो गया इसमें, वरना था तो ये पिछले वाले जैसा, ठीक है, ओके। तो इसका आंसर जो बनेगा वो आप लोग का बनेगा क्या, बिल्कुल 29 होगा। डोंट वरी, आज हम लोग बहुत सारा पढ़ेंगे, एक घंटा और उससे एक्स्ट्रा भी पढ़ेंगे, एक घंटा पांच मिनट दस मिनट, कोई दिक्कत तो नहीं है ना, पढ़ लोगे ना, भूख तो नहीं लग जाएगी? चलो इस वाले का निकालो, भूख तो नहीं लग जाएगी, पढ़ते रहना, ठीक है। आज थोड़ा ज्यादा पढ़ा दूंगी, कोई बात नहीं है, दस मिनट ज्यादा, दस मिनट एक्स्ट्रा, ठीक है, पढ़ते रहना, भूख ना लगे तो। चलो चलो जल्दी जल्दी करो, जल्दी जल्दी करो, नो प्रॉब्लम, ठीक है। देखो यार यहाँ पर भी अगर हम काउंट करें तो वही वाला हमारा लग रहा है, ये देखो स्क्वायर के अंदर ट्रायंगल्स काउंट करने का तरीका, वन टू थ्री फोर जितने पार्ट्स है उसका डबल हो जाएगा, आठ यहाँ से आया, फिर एक दो तीन चार, तो ये छोटे छोटे वाले हो गए, एक बड़ा वाला हो गया, यानी हर कॉर्नर से पांच मिल रहे हैं। बोलो मिल रहे हैं कि नहीं हर कॉर्नर से पांच? तो हर कॉर्नर से पांच मिल रहे हैं तो ट्वेंटी हो जाएंगे पूरे, ट्वेंटी एट इसमें भी आ गया। लो बताओ कौन सी बड़ी बात थी इसमें, ठीक है। ट्वेंटी एट होगा, ट्वेंटी फोर नहीं ट्वेंटी एट होगा। हर कॉर्नर से पांच मिल रहे हैं ना, चार छोटे छोटे एक बड़ा वाला भी, शायद आप लोगों ने उस पर ध्यान नहीं दिया, ठीक है। हाँ नहीं, इसके बाद कोई क्लास नहीं है, ये क्लास होती है रात को नौ बजे और सुबह होती है दस बजे, ठीक है। अभी टॉपिक्स मैंने इस वाले में स्टार्ट किए हैं, नौ वाली में, रात वाली में टॉपिक्स स्टार्ट कर दिए हैं, अभी कल से ही स्टार्ट किया है, तो आप इसी में कर सकते हो टॉपिक्स वगैरह, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, मैं ट्वेंटी एट आएगा, है ना। चलो ठीक है, नेक्स्ट वाला पे आ जाते हैं। अगला ये आपका स्टार फिगर, भाई इसको भी मैं थोड़ा डिटेल में समझाऊंगी आप लोगों को, आप लोग इस वाले को एक बार चेक करो क्या बनेगा इसमें, आपके पास कितने वाले ट्राइंगल्स आ रहे हैं, चेक कर लीजिए एक बार। पांच होगा। पीयूष भाई एक बार थोड़ा सा दोबारा देखते तो पांच नहीं दिखता और दिख जाता। देखो यार ये वो वाला स्टार नहीं है, दो तरीके के स्टार होते हैं हम लोग के पास, ठीक है। हम लोग के पास जो स्टार होते हैं ना वो दो तरीके के होते हैं, ये वो वाला नहीं है जो आप लोग सोच रहे हो छह साइड वाला, वो वाला नहीं है, ये ये पांच साइड वाला ही है, ठीक है, पांच साइड वाला, छह साइड वाला नहीं है। छह साइड वाला ऐसा होता है इस तरीके का, इसमें छह साइड्स होते हैं, तो इसमें आठ आते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और एक ये और एक ये, तो इसमें आठ आते हैं। ये अलग है, ये वाला अलग है, पांच साइड वाला। ध्यान रखना इसमें कि करना क्या है भाई। देखो सुनो, सिंगल सिंगल जब हम इसमें काउंट करेंगे तो आप लोग के पास आएगा वन टू थ्री फोर फाइव। ये तो वो हुआ जो हमने इसमें सिंगल काउंट किया, पांच, ठीक है। स्टार वाले की बात कर रही हूँ। अब स्टार के जितने पॉइंट्स होते हैं, जितने वर्टेक्स होते हैं, उसके सामने एक बड़ा फिगर यहाँ हमें जरूर मिलता है, बड़ा वाला ट्रायंगल यहाँ हमें जरूर मिलता है सामने की साइड पर, ठीक है। मतलब ये वाला है ना जैसे आप लोगों का, ठीक, जैसे ये आपका वर्टेक्स है, ये आपका पॉइंट है, इसके सामने आपको एक बड़ा वाला ट्रायंगल जरूर मिलेगा। कैसे देख लेना, मैं अलग अलग पॉइंट से बताऊंगी। एक ही मिलेगा, हाईलाइट कर रही हूँ ये, ठीक है। दूसरा दूसरा देखते जाना भैया, ये वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, तो इसके सामने, ठीक। फिर आपका ये वाला पॉइंट है, देखो ये वाला पॉइंट है, तो इसके सामने भी बन गया एक ट्रायंगल है। फिर देखो आप लोग का एक ये वाला पॉइंट है, यहां से भी बन गया एक ट्रायंगल। ये देखो हर पॉइंट के सामने एक बड़ा होगा, ठीक है, हर पॉइंट के सामने एक बड़ा वाला होगा, है ना, इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहां पर आ जाएगा आपका टेन, फाइव प्लस फाइव टेन, जितने पॉइंट होंगे उतने ही ट्रायंगल्स बड़े वाले, तो टेन आएगा इसका आंसर, याद रखिएगा, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, अगला सवाल, अगले वाले को देख लीजिएगा भाई इसमें, हाँ हो गया ट्वेंटी आ रहा है। आप देखो ये वाला बन गया ना तुरंत। जब एक चीज हमें समझ में आ जाती है क्लियरली, हम उसको कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं, तो दूसरी बार जब वो हमारे सामने आएगा तो वो बन ही जाएगा, फिर रुकेगा नहीं, है ना, इसी तरीके से, ठीक है। लाइक कर दो सारे लोग सेशन को। पच्चीस गलत है पीयूष भाई, इसमें ट्वेंटी ही आएगा, पच्चीस गलत होगा, है ना। लाइक कर दो सारे लोग यार, जितने भी लोग देख रहे हैं, फटाफट से सारे लोग लाइक कर दीजिएगा सेशन को। देखो यहाँ पर इस बार तीन आ रहा है ना, ये आपके तीन तीन के पैटर्न्स बन रहे हैं, ये तीन तीन वाले पैटर्न कितने होंगे, एक दो तीन चार पांच पैटर्न्स आ रहे हैं यहाँ तीन तीन वाले, तो पंद्रह तो वैसे भी हो गए। पंद्रह के बाद आपको पता ही था क्या करना था, हर पॉइंट के सामने एक बड़ा ट्राइंगल बनेगा इस तरीके का, पांच पॉइंट से तो पांच बड़े ट्राइंगल्स बन जाएंगे, यानी हमारे पास फाइनल आंसर होगा ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव नहीं ट्वेंटी होगा, ठीक है, ओके। चलो इसका आंसर कितना होगा, ट्वेंटी होगा, ट्वेंटी फाइव नहीं ट्वेंटी होगा। चलो इसको चेक कर लीजिएगा।
हम्म, क्या हो गया अनअकैडमी में, क्या हुआ? क्लास टाइम अनअकैडमी का रोज क्लास करते हो भाई, रोज का टाइम पता है, फिर भी रोज पूछते हो एक ही सवाल। ग्यारह बजे का रहता है अनअकैडमी का टाइम, शाम का रहता है चार बजे का। रोज क्लास में आता भी है, रोज पूछता है टाइम, लेकिन फिर भी अलग अलग प्रकार के विचित्र प्राणी हैं क्लास में, क्या कर सकते हैं। रोज क्लास में आता है, हर क्लास में आता है और हर क्लास में टाइम पूछता है। भाई ये लिखा हुआ है टाइम, कितने बार टाइम पूछोगे भाई? दो करोड़ बार टाइम पूछ चुके हो। चलो हो गया, थर्टी फाइव आ रहा था इसमें, वेरी गुड, क्या बात है। पुलिस की reasoning आप इसी क्लास में कवर कर सकते हैं, डोंट वरी। सिक्स आएगा यहाँ से ऐड करने के बाद, दो ट्रिक्स एक साथ लगेंगी इसमें, तो वन है आपका, टू है, थ्री है, सिक्स यहाँ से भी आएगा, पांचों में कितना आ जाएगा तीस। उसके बाद एक पॉइंट ये था तो बड़ा वाला सामने बनेगा ही बनेगा, तो कितने आएंगे यहाँ पे, तीस प्लस पांच बराबर पैंतीस हो जाएंगे, बोलो सही है, थर्टी फाइव। ओके, यहाँ तक समझ में आया, स्टार वाला क्लियर हो गया। इसके पहले अप एंड डाउन जो हमने वो वाला था, एक लेना था एक छोड़ने वाला था, वो वाला भी हमारा क्लियर हो गया है ना, जिसमें हम पिक एंड ड्रॉप कर देते, एक लेते थे एक छोड़ देते, वो वाला भी क्लियर हो गया। और हमें स्क्वायर से ट्रायंगल निकालने वाला ट्रिक्स भी क्लियर हो गया। तो हमें हमें चार पांच ट्रिक्स क्लियर हो गई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करते हैं। इसको करिएगा भाई, इसको पहले आप गिन लो, और अगर गिनोगे नहीं तो मैं इसमें आपको तरीका बता दूंगी, ठीक है। बैंक की reasoning आप बैंक वाले चैनल पे कर सकते हो, जो हमारा चैनल है अनअकैडमी का बैंकर्स वे, उस पर आप कर सकते हैं। यहाँ पे SSC और रेलवे का चलता है, बैंक का नहीं चलता, ठीक है। बैंकिंग की reasoning आप बैंक में कर सकते हैं, बैंक वाला जो चैनल है ना उसमें कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे तो SSC रेलवे होता है, बैंकिंग नहीं होता यहाँ पे। चलो भाई इसका आंसर बताना, लाइक नहीं करा यार तुम लोगों ने, लाइक कर दो फटाफट से जल्दी से।
हम्म क्या हुआ इसमें? अरे पुलिस की reasoning यही है भाई, इसी को पढ़ लो, पुलिस की reasoning काम आएगी। अब जो एक महीने पढ़ा रहे हो ना वो पुलिस की reasoning में काम आएगा, डोंट वरी, परेशान होने की जरूरत नहीं है, ये पुलिस की reasoning के लिए भी काम आएगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं है ना कि हर बैच के लिए नए नए बैचेस ओपन किए जाएं, ये पॉसिबल नहीं होता है थोड़ा, तो एक ही बैच हम लोग इस तरीके का पढ़ाते हैं जिसमें आपकी सारी चीज़ें कवर हो जाती है। तो ये पुलिस के लिए भी है, डोंट वरी, पुलिस के लिए अलग से करने की जरूरत नहीं, इसी को कर लोगे हो जाएगा, ठीक है भैया, अलग से पुलिस का करने की जरूरत नहीं है। चलो इसमें जब आप गिनने जाओगे तो आपके सत्रह आएंगे, ठीक है, लेकिन इसमें मैं आपको एक बहुत शानदार सी प्यारी सी ट्रिक बता रही हूँ, उसको आप सीख लीजिएगा। ये आपका जो होता है इसको हम लोग कहते हैं इंक्लाइंड ट्राइंगल्स, ठीक है। इंक्लाइंड ट्राइंगल्स का मतलब क्या होता है, जब ट्राइंगल के अंदर ही पूरा ट्राइंगल बना हो उसके मिड पॉइंट्स पर, है ना। मिड पॉइंट्स मतलब जैसे एक ये ट्राइंगल बना था, इसके मिड पॉइंट पर दूसरा बना है पूरा ट्राइंगल ऐसे, फिर इस वाले के मिड पॉइंट पर तीसरा बना है ऐसे ऐसे, इस तरीके से ट्राइंगल के अंदर ट्राइंगल हो यहाँ पर, है ना, ठीक है। तो फिर कैसे करना है वो ध्यान दीजिए। उसमें हम लोग ट्रिक्स लगाते हैं, फोर इंटू लिख लीजिएगा, आपको गिनने में बहुत तकलीफ होगी अगर बड़ा फिगर आएगा तो, तब आप ये वाला ट्रिक लगा सकते हो, फोर इंटू एन माइनस थ्री, ठीक है, फोर इंटू एन माइनस थ्री, ये वाला ट्रिक आप लगा सकते हैं ट्राइंगल के अंदर ट्राइंगल वाले में, ठीक है। अब यहाँ पर एन क्या होता है, एन क्या होता है, एन यहाँ पर है नंबर ऑफ ट्राइंगल्स। तो कोई बता सकता है मुझे यहाँ पर इस वाले फिगर में एन की वैल्यू कितनी है, नंबर ऑफ ट्राइंगल्स जो इंक्लाइंड है बड़े बड़े वाले, यहाँ पर कोई बता सकता है मुझे एन की वैल्यू कितनी है, कितनी एन की वैल्यू रखेंगे, बताओ जल्दी भाई। बीस बता रहे हैं कुछ लोग। अरे इंक्लाइंड ट्राइंगल्स पूछ रही हूँ कितने हैं यहाँ पे, बड़े बड़े वाले कितने हैं वो पूछ रही हूँ। बीस बता रहे हो तुम लोग यार, बीस तो टोटल आंसर भी नहीं है भाई, बीस तो टोटल आंसर भी नहीं है, ठीक है। बीस कहाँ आंसर है, पांच होंगे ना, पांच, एक ये वाला बड़ा वाला, एक दूसरा, ये तीसरा बड़ा, ये चौथा और एक अंदर बना है, पांच बने टोटल। यहाँ पे एन की वैल्यू पांच है। बड़े बड़े ट्राइंगल्स की बात करें हम लोग, ठीक है, बीस तो टोटल भी नहीं है। तो यहाँ पे रखो फोर इंटू एन यानी कि फाइव माइनस थ्री यानी कि ट्वेंटी में से तीन घटाओगे सत्रह आंसर आएगा बेटा इसका। बीस तो वैसे भी आंसर भी नहीं था, सत्रह ट्राइंगल्स हैं इसमें सिर्फ ऐसे वाले, one two three four five six ऐसे करके बारह वो आ जाएंगे, पांच बड़े वाले आ जाएंगे, बारह पाँच सत्रह होता है, ठीक है। बारह वो वाले आएंगे, पांच वो वाले आएंगे, ऐसे वाले तीन तीन वाले बारह आ जाएंगे, बाकी बड़े बड़े वाले समझो ये वाले तीन तीन वाले आ जाएंगे, एक दो तीन और एक बड़ा, तो हर एक में चार चार आएंगे इस तरीके से, एक अंदर बना हुआ है छोटा, ठीक है। तो बारह पाँच सत्रह होता है।
है ना, देख लेना। चलो यहाँ तक हो गया क्या? तो इस वाले में ये सिर्फ इसी में लगेगा, हर एक में नहीं लगेगा, इस सिर्फ इसी में लगेगा, हर एक में नहीं, ठीक है। ये वाला सिर्फ इसी में लगेगा, हर एक में नहीं लगेगा। हाँ चलो भाई इसको कर लो, सॉल्व कर लो। इंक्लाइंड ट्राइंगल्स में ही ये वाला ट्रिक लगेगा, सिर्फ सब में नहीं लगेगा, सब में मत लगा देना कि पता चले तुम लोग सब में लगा रहे हो, अब जैसे इसमें लगा रहे हो इसमें नहीं लगेगा क्योंकि इसमें बीच में भी एक लाइन बनी हुई है, ठीक है। ओके जल्दी चलो, जल्दी जल्दी करो, फटाफट फटाफट करो यार, पूरा पूरा कर लो, एक घंटे तो पढ़ लो कम से कम। तेईस आ रहा है, देख लेते हैं भाई, चौबीस भी गलत है, तेईस भी गलत है, ध्यान से देखो, ध्यान से करो सॉल्व, ठीक है, अच्छे तरीके से करिए। देखो मैं बताऊं आपको, मेरी मैं, मैंने कल भी यही बोला था, आज फिर से यही बोल रही हूँ। होता क्या है ना, आप लोगों को जो पढ़ाया जाता है ना, आप लोगों को उस पर फोकस नहीं रहता, आप लोग वो पढ़ते नहीं और आप लोगों को वो आता भी नहीं है, ठीक है। ये क्लास मेरी चार साल से चल रही है इसी टाइमिंग पर नौ बजे से, है ना। अभी पाँच छः महीने से लगातार हम लोग क्वेश्चंस क्वेश्चंस कर रहे हैं, mock test, live test, expected paper कर रहे थे। फिर बहुत सारी डिमांड आ रही थी कि मैडम टॉपिक वाइज स्टार्ट कराओ, तो मैंने कल से अब टॉपिक वाइज स्टार्ट करा दिया है, है ना। तो आप बोल रहे हो फिर से मॉक टेस्ट करना है, ये थोड़ा सा पॉसिबल नहीं हो पाता है, है ना, कि आपकी हर डिमांड्स मानी जाए, ये थोड़ा दिक्कत है, ठीक है। तो जो पढ़ाया जा रहा है वो चीज़ें फोकस करिए। अभी टॉपिक वाइज स्टार्ट किया है, पंद्रह बीस दिन वो पढ़िए, उसके बाद फिर से टेस्ट होगा। अगर आपको सारे ही मिक्स क्वेश्चन टेस्ट करने हैं तो आप सुबह दस बजे आ सकते हो, ठीक है। अभी इस क्लास में तो यही चलेगा अब पंद्रह बीस दिन कम से कम। नौ बजे वाली में अभी टॉपिक ही चलेगा, एक टॉपिक चलेगा पूरे एक घंटे अभी कुछ दिन के लिए। आपको पढ़ना है, टेस्ट पढ़ना है या आपको बहुत सारे क्वेश्चंस लगाने हैं, मॉक टेस्ट लगाना है, आप सुबह दस वाली में आया करो, वो यही होती है। और ज़्यादा स्पीड बढ़ानी है और ज़्यादा आप लोगों को पढ़ना है, टेस्ट पढ़ना है, तो आप ग्यारह बजे वाले में आया करो अनअकैडमी पर, वहाँ पर तो पोल सिस्टम भी रहता है तो आप आराम से पढ़ सकते हैं। चार बजे आया करो, ठीक है। तो ये क्लासेस है, हर तरीके की क्लास आपके लिए अवेलेबल है, बस आप अपना देख लो कि आपको क्या पढ़ना है और फिर आप कर लो, ठीक है। आपको हर तरीके की क्लासेस मिल रही हैं, टॉपिक वाइज भी चल रही है, टेस्ट वाली क्लास भी चल रही है, मिक्स क्वेश्चंस भी चल रहे हैं, ठीक है, आपको पोल वाली क्लास भी चल रही है, हर तरीके की क्लास। अब तुम्हें क्या पढ़ना है वो तुम डिसाइड कर लो, अपने टाइमिंग पर आ लिया करो, ठीक है।
ओके, चलिए ये तो हो गया अपना। अब अपन क्वेश्चन पे आते हैं फटाफट से, है ना। कल हमारा इस वाले चैप्टर में, इस वाले क्लास में एनालॉगी क्लासिफिकेशन चलेगा। कल एनालॉगी, कल काउंटिंग नहीं चलेगा, कल एनालॉगी प्लस क्लासिफिकेशन चलेगा। आज ही बता दे रही हूँ, कल एनालॉगी चलेगा प्लस क्लासिफिकेशन चलेगा, कल काउंटिंग्स नहीं चलेगा। दो दिन हो गए तो कल ठीक है काउंटिंग चलेगा आपका, आ, वो चलेगा एनालॉगी प्लस क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो इस पे ध्यान रखिएगा। अभी ये बेसिक वाले कराए हैं, इसी में दो और पीपीटीज हैं जो हाई लेवल वाले हैं, ट्राइंगल्स भी हैं उसमें, स्क्वायर भी हैं, जो थोड़े हाई लेवल हैं वो भी मैं कराऊंगी। पहले अभी मैंने बेसिक करा दिया है, ठीक है, ये वाला मैंने बेसिक करा दिया है, इसमें हाई लेवल भी कराऊंगी अभी, और भी बहुत सारे सवाल हैं जिसमें हमें हाई लेवल भी करना है, ठीक है। फिलहाल आप लोग इस वाले सवाल का आंसर करो। छब्बीस गलत आंसर है इसमें, छब्बीस गलत है भैया, छब्बीस गलत है, पच्चीस सही है, चौबीस भी गलत है। चलो ठीक है, इसका आंसर आपका तीन है। ऐसे तीन तीन वाले कितने मिलेंगे? वन, तीन यहाँ से, तीन यहाँ से, तीन इधर से, तीन इधर से, छह मिल रहे हैं, अठारह तो वैसे भी हो गए, ठीक है, अठारह तो यहाँ पर हो गए। उसके बाद छोटे छोटे वाले गिनो, वन टू थ्री फोर, चार ही हो गए। अब बड़े वाले एक दो तीन, तो यार पच्चीस आ रहा है यहाँ पे, ना तो चौबीस ना तो छब्बीस, पच्चीस आ रहा था इसमें, ठीक है। ट्वेंटी फाइव पे टिक कर सकते हो, ठीक है। इसका जो आंसर आएगा वो ट्वेंटी फाइव आएगा, है ना, ट्वेंटी फाइव पे टिक कर सकते हैं। चलिए याद रखिएगा। ओके, अगला इस वाले में बताइएगा भाई, स्क्वायर्स एंड रेक्टेंगल्स कब होगा? कल हो चुका है मेरे भाई, कल ही रात को पढ़ाया था नौ बजे, रोज रोज नहीं पढ़ाया जाएगा, कल वाला वीडियो देख लीजिएगा, हो चुका है, ठीक है। स्क्वायर्स एंड रेक्टेंगल्स कल रात को ही पढ़ाया था नौ बजे वाले क्लास में, कल का वीडियो पड़ा हुआ है, देख सकते हो आप। चलिए बना इसमें, वेरी गुड, थर्टी गलत आंसर है, लेकिन हाँ ट्वेंटी एट सही। देखो ऐसे वाले आपको तीन तीन मिलेंगे चार बार, तो बारह तो वैसे ही हो गया। फिर यहाँ से आप लोग वही वाला ट्रिक लगा सकते हो, एक दो तीन चार पाँच छः, छः का डबल बारह यहाँ से हो गया। हिडन वाला यहाँ की लाइन जॉइंट नहीं है, सिर्फ यहाँ वाली लाइन जॉइंट है, तो हिडन वाले सिर्फ यहाँ से बनेंगे, दो यहाँ से दो सामने से, यानी कि ट्वेंटी एट होगा इसका आंसर, थर्टी गलत होगा, ठीक है भैया। ट्वेंटी फोर भी गलत है।
ट्वेंटी फोर भी गलत है, twenty eight will be the right answer, only twenty eight. Twenty three तो और ही गलत है। तुक्केबाजी से काम नहीं चलेगा, दिमाग लगाओ, ठीक है। जितना दिमाग बकवास करने में लगाते हो ना एक दूसरे से चैटिंग करने में, एक दूसरे की टांग खींचने में, कमेंट्स फालतू के करने में, उतना दिमाग सवालों में लगा लेते तो अच्छा रहता, ठीक है। चलो फिलहाल चलते हैं अगले सवाल पे। हाँ, जितना एक दूसरे से बातें करने में लगा देते हो, चिट चैट करने में फालतू की। चलो इसका आंसर बताएं। राम राम, गुड इवनिंग, राम राम। चलिए इसमें बाईस आ रहे हैं, सोलह आ रहे हैं, चलो देख लेते हैं भैया। यहाँ से सोलह तो वैसे भी आ गए ना, सोलह तो इजीली आ गए यहाँ से। One two three four, four का डबल आठ, आठ यहाँ से सोलह तो वैसे भी आ गया यहाँ पे, ठीक है। सोलह के बाद फिर हिडन वाले कौन काउंट करेगा इसमें, तो हिडन वाले भी आएंगे ना। हिडन वाले आपका एक तो ये आ रहा है, एक आपका ये वाला आएगा, दो यहाँ पर हिडन हो गए और एक दो तीन चार यहाँ पर अलग से आ गए, तो यहाँ पे ट्वेंटी टू आ रहा है, सोलह नहीं आ रहा, ट्वेंटी टू आ रहा है इसमें, ठीक है। चलो आगे चले। ओके, ये वाला बताइएगा भाई, इस वाले में ट्रायंगल्स कितने हैं। और आज के साथ साथ कल के लिए भी रेडी रहिएगा, कल एनालॉगी क्लासिफिकेशन पढ़ के आना, फिर भी मैं पढ़ाऊंगी लेकिन आप भी पढ़ के आइएगा, ठीक है। कल रात नौ बजे से दस बजे तक है ना, एनालॉगी एंड क्लासिफिकेशन पढ़ के आइएगा पहले से थोड़ा सा, मैं भी पढ़ा दूंगी। कल है शुक्रवार, चलो हो गया।
हो गया क्या? <laughs> चलो यहाँ से क्या बनेगा, देखिए इस वाले में बन रहा है आप लोगों का one two three four five six, six का डबल कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं? ठीक है, यहाँ पर आपके तीन बन रहे हैं, वेरी गुड। पंद्रह तो वैसे भी आ गए, दो हिडन बन जाएंगे इसी वाले में, एक प्लस दो, दो ही हिडन बन रहे हैं ना यहाँ पे, और तो ज्यादा है ही नहीं। सत्रह आएगा, सत्रह आंसर इसका, सेवनटीन। ठीक है, seventeen will be the right answer for this question, सत्रह आएगा इसका जवाब। चलो इस वाले में बताओ, हाँ सोलह गलत था, सत्रह सही था। नाइस क्लास, कल इससे भी ज्यादा नाइस क्लास पढ़ेंगे, कल इससे भी ज्यादा वाली nice class, analogy plus classification, बहुत मजा आएगा। कल इससे भी ज्यादा नाइस क्लास पढ़ेंगे, रात को नौ से दस, ठीक है, टाइमिंग सेट कर लेना, सुबह दस बजे। अब इसमें कौन बता रहा, आंसर नहीं बताया यार इसमें तुम लोगों ने। सरल सरल वाले तो हाल बता देते हो, कठिन वाले जो होते हैं थोड़े बढ़िया से करने लायक वो बताते नहीं हो। सरल सरल वाले तुरंत बता दोगे एकदम दौड़ के। अभी तो कठिन वाले आए नहीं, ये तो बिल्कुल बेसिक वाला पार्ट कराया मैंने, कठिन वाला तो अभी बताया ही नहीं है, एकदम बेसिक वाला कराया ये तो मैंने। अभी तो इसमें ट्राइंगल्स में बहुत कठिन कठिन वाले क्वेश्चंस भी हैं, वो भी करेंगे हम लोग, ठीक है। अठारह शायद, चलो देख लेते हैं कितना आएगा। सुनिए पहले सिंगल सिंगल काउंट करिएगा, one two three four five, छोटा छोटा, six seven eight nine ten, छोटे छोटे वाले काउंट किए हैं, टेन। इस टेन के बाद एक आपका इस तरफ आ रहा है बड़ा वाला, एक उस तरफ आएगा, एक आपका ये वाला बड़ा वाला आ रहा है और एक आपका ये वाला आ जाएगा, यानी कि चार हो गए, दस प्लस चार चौदह। अब देखो चौदह ऑप्शन में है तो लगा सकते हैं कुछ लोग, हो सकता है लगा दे, लेकिन फिर वही है मैंने कहा था हर फिगर में आप लोग हिडन वाले अगर भूल जाओगे तो फिर दिक्कत है, हिडन वाले भूलने नहीं है। तो चौदह के अलावा यहाँ कुछ हिडन वाले फिगर्स भी बन रहे थे, वो भी हमें देखना था, तो आप वो देख सकते हो हिडन वाले फिगर्स को, ये बन रहा था देखो, एक यहाँ से यहाँ तक पूरा बनेगा, सेम नीचे वाले पार्टी में इधर सेम सामने दूसरे भी बनेंगे दो, एक इधर और एक ये पूरा इधर। तो चौदह प्लस चार बराबर अठारह आएगा, तो एटीन इस सवाल का सही जवाब होगा, ठीक है। अठारह को लॉक करिए, ठीक है, ओके। चलो अगला यहाँ पर देखो भैया, यहाँ पर कितने, अब देखो ये छोटा खोटा है, इसको कहते हैं छोटा खोटा, लगता है बहुत छोटा है, सोलह गलत था, अठारह सही था पिछले वाले का। इसमें लगता है कि हम बहुत छोटा फिगर है और सही होगा, लेकिन यहाँ पे गलत हो जाता है, चेक करो। हम्म Thank you Aanchal Kumari ji, thank you. बस और नहीं इशरत भाई, और नहीं है, खाना थोड़ी लड्डू थोड़ी है कि और मिलेंगे, बस अठारह ही है, जितने गिनवाए उतने ही है भैया, लड्डू है और मिल जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। हाँ चलो कोई बात नहीं, जो आज लेट हो गए हैं तो वो कल से टाइम पर आइएगा, नौ बजे का टाइमिंग रहता है, नौ से दस का टाइमिंग रहता है, ठीक है। कल से टाइम पर जरूर आना, लेकिन आज लेट हो गया कोई बात नहीं है। हाँ भैया सात आ रहे हैं यहाँ पे, गलत बता रहे हो यार, सात आ रहे हैं तो फिर गलत है। देखो भैया एक बात याद रखना, एक ट्राइंगल होता है ना, अगर उसमें बीच में लाइन होती है तो वहां से भले वो कैसी भी लाइन हो तीन ही आते हैं, वहां से इस बात का ध्यान रखें, वहां से तीन ही आते हैं, तो गलत बता रहे हैं आप लोग इसमें सात। देखो तीन तो यहाँ से मिलेंगे आपको, बिकॉज बीच में एक ये लाइन बनी है तो तीन तो यहाँ से मिल जाएंगे, तीन आपको इधर साइड से मिलेंगे ऐसे वाले। कितने हो गए, छह हो गए, अभी दो और हैं इसमें, वो भी देख लो, हिडन वाले बताऊंगी, बड़े वाले जो कहाँ काउंट किया अभी, यहाँ से यहाँ तक का काउंट काउंट नहीं किया अभी तक, यहाँ से यहाँ तक का भी नहीं काउंट किया, तो दो और हो जाएंगे, कितने हो गए आठ। कहा था ना गलत हो जाएगा, दस तो और ही गलत है, सात गलत है और दस भी गलत है, आठ इसका सही जवाब है, एट, ठीक है, eight will be the right answer for this question, याद रखिएगा, है ना। <laughs> बड़े वाले जो थे, बड़े वाले जो ट्राइंगल्स थे वो नहीं गिन पाए थे हमने, दस गलत है, आठ सही है, ठीक है। ज्यादा हो गया आज, है ना, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हो जाता है। चलो ठीक है, तो इतना ठीक है। तो एक काम करो भैया, इसमें दस लगाइएगा, ट्रिक करिएगा टेन पे, और कल का डायग्राम, कल का फिगर जो है पहले से आप लोग कल का जो टॉपिक है वो लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिएगा। कल का जो टॉपिक है उसको नोट डाउन कर लो नाइन पी एम का, ठीक है। कल का क्या टॉपिक रहेगा, एनालॉगी प्लस क्लासिफिकेशन, दो से तीन सवाल आते हैं एग्जाम में, दो से तीन सवाल, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। कल से पढ़ेंगे नौ बजे से रात को, ठीक है। तो सारे लोग रेडी रहोगे कल से? कितने लोग रेडी हैं आने के लिए कल से? कितने लोग रेडी हैं आने के लिए बोलो? सभी लोग रेडी हैं? नौ बजे कल रात को रेडी रहोगे? टाइम पे आ जाओगे सारे लोग? टाइम पे आ जाना कल, ठीक है। और अभी लाइक कर दो, बिना लाइक किए मत जाना, ठीक है। अभी लाइक कर दो, बिना लाइक किए हुए कोई नहीं जाएगा। कल से रेडी रहिएगा, सारे लोग नौ पे आइएगा। और अभी सारे लोग लाइक किए, लाइक करके जाएंगे जितने भी लोग हैं फटाफट से, ठीक है। तो कल का सेशन और भी ज्यादा मजेदार होगा, सारे लोग टाइम से आ जाना, तो हम लोग स्टार्ट कर लेंगे टाइम से, है ना, ठीक है। चलिए तो आज के लिए इतना ही पढ़ते हैं, क्योंकि मन नहीं लग रहा ना तुम लोग का पढ़ने में। छुट्टी कर दो मैडम, खाना खाना है, भूख लग रही है, वही हो रहा है ना, दस बज गए, आज तो थोड़ा ज़्यादा ही पढ़ा दिया तो इसीलिए, ठीक है। तो कल के लिए रेडी रहेगा सारे लोग। यहाँ पर हम लोग मिलेंगे रात को नौ बजे टॉपिक वाइज में। सुबह पढ़ना है तो सुबह दस बजे से पढ़ सकते हैं आप लोग मेरे साथ में, मॉर्निंग में टेन बजे क्लास रहती है, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि हम लोग अनअकैडमी पे भी पढ़ते हैं फ्री क्लासेस में, जिसका टाइमिंग है ग्यारह बजे पोल सिस्टम वाली क्लास एंड शाम को चार बजे, ठीक है। ये अनअकैडमी क्लासेस का समय होगा, ओके।
अच्छा भाई, इसके अलावा अगर आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल्स पे जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं, वहां से आपको लिंक मिल जाएगी। कई सारे लोग बेचारे बच्चे परेशान हो जाते हैं, अरे मैडम लिंक नहीं मिलता हमें, पता नहीं कहाँ रहती है आपकी लिंक मैडम, मिलती नहीं है हमें। तो भैया लिंक के लिए आप मेरा चैनल ज्वाइन कर सकते हो। This is my channel Ritika Tomar official Telegram channel है, अगर आप लोग टेलीग्राम चलाते हो तो, ठीक है। तो भैया ये चैनल ज्वाइन कर लो, यहाँ पे लिंक मिल जाएगा, जब भी क्लास शुरू होगी लिंक यहाँ आ जाएगा पहले से, ठीक है, इसको ज्वाइन कर सकते हो, है ना। अगर आप अनअकैडमी का सब्सक्राइब करना चाहते हो तो प्लस के कोर्सेज के लिए you can join with my code, आप मेरा कोड लगाए ritika10 एंड आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन के लिए आपको ये कोड लगाना पड़ेगा, ठीक है, ritika10 कोड लगाओ, अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन पाओ और यहाँ पर आपको बहुत सारा डिस्काउंट भी मिलेगा, ठीक है। तो फिलहाल से सेशन को लाइक शेयर कर दीजिएगा, बिना लाइक के कोई नहीं जाएगा। कल रात को मिलेंगे हम लोग 9 बजे इसी सेशन में, इसी तरीके से और भी मजेदार सेशन करने वाले हैं आप लोगों के लाइक एंड सपोर्ट के साथ। Thank you everyone, good night all of you, take care, ठीक है। लाइक शेयर कर दीजिएगा सारे लोग, बिना लाइक के मत जाना।